मोदी जी ने जो हमारे लिए काम किया है वो बहुत अच्छा है। और मतलब जिस तरह से हम आज घूमने आए हैं और हम यहाँ पर अकेले घूमने आए हैं, हमारे साथ कोई जेंट्स नहीं है, कोई भी मेल नहीं है, बट फिर भी हम सुरक्षा फील कर रहे हैं और हम अकेले यहाँ पर घूमने आए हैं। तो ये हमारे लिए एक बहुत अच्छी बात है और ये सच में हमारे लिए बहुत एक मतलब महान बात है, एक प्राउड की बात है कि हमारे जो देश के नेता हैं वो मोदी जैसे हैं। तो ऑफकोर्स
क्योंकि उत्तर प्रदेश की पहले परिभाषा कुछ और थी, इसको क्राइम के प्रदेश के नाम से जाना जाता था। अब यहाँ मैं देख रहा हूँ आप लोगों के बीच में, इसलिए अब यहाँ परिभाषा बदलती नजर आ रही है।
क्राइम का प्रदेश इसलिए कहा जाता था क्योंकि इसके सरकार कोई और थे, पर आज इसको बहुत ही महान देश कहा जाता है। इस देश को पूरा दुनिया, पूरी दुनिया जानती है और पूरी दुनिया में इसकी चर्चा है क्योंकि इस देश के प्रधानमंत्री का नाम श्रीमान मोदी जी है।
अच्छा, और योगी जी का क्या कहेंगे अब? यहाँ तो डबल इंजन की सरकार है।
वो कहते हैं ना कि मतलब जैसे अगर बड़ा वाला जो सरकार रहेगा अगर वो बढ़िया रहेगी तो उसके छोटी वाली सरकार तो अपने आप ही बढ़िया हो जाएगी। तो योगी जी तो है ही महान और हमारे मोदी जी तो उससे भी ज़्यादा महान।
हाँ, अच्छा, लेकिन राहुल गांधी आजकल घूम रहे हैं सबके बीच, कह रहे हैं कि अब हमारा साथ दो, और कांग्रेस उनको युवा नेता एज ए प्रेजेंट करती है कि अब राहुल गांधी को बनाओ आप, दस साल दे दिए मोदी को, बहुत हो गया।
अब किसी ना किसी को तो लेकर आएंगे ही ना, अब क्या करें, कोई है ही नहीं मुंह दिखाने वाला। और जो उत्तर का प्रश्न मांगता हो हम उसको कैसे अपने प्रधानमंत्री बना दें?
उत्तर का प्रश्न मांगता हो।
जो हमने उनका हमने उनका इंटरव्यू देखा है, वो कहते हैं आप मुझे उत्तर का प्रश्न दीजिए, हम उत्तर का प्रश्न कहाँ से दे दें? आप प्रश्न का उत्तर पूछिए ना। तो हम उनको अगर प्रधानमंत्री बना देंगे तो वो ऊपर से नीचे ले आएंगे, उल्टा ही कर देंगे ना। विलोम शब्द पे चलते हैं तो हम विलोम कर देंगे, हम हमें नहीं चाहिए।
आजकल थोड़ा जातिगत पे ज्यादा चल रहा है उनका कि आपकी जाति क्या, आपकी जाति क्या है, इतनी जाति के ऊपर पहुंचे क्या, आप पत्रकारों को भी पूछ रहे हैं आजकल।
देखिए वो क्या है ना, जब कोई कोई टॉपिक पाता नहीं है ना तो कोई कोई ना कहीं ना कहीं से वो ढूंढ के निकालता है। तो उनको कुछ नहीं मिला तो उन्होंने जातिवाद को ही पकड़ लिया। और हमारे यहाँ देश में जातिवाद कुछ नहीं है। हमारी देश, हमारा देश वो है जहाँ पर हर तरीके के जो है रिलीजन रहता है, हर तरीके की कास्ट है, हर तरीके का यहाँ पर त्यौहार मनाया जाता है। और यहाँ पर ना हम सारे साथ मिलकर रहते हैं, तभी इस देश को भारत का नाम दिया गया है। वी आर नॉट इंडियंस, क्योंकि हमारे इस इंडियन का नाम किसी और ने दिया है हमें। वी आर भारतीय। एंड
अपने कल्चर पर प्राउड पूरा होना चाहिए।
बिल्कुल है, हम हिंदुत्व के हैं, हम हिंदू हैं, हम भारतीय हैं और हमें बिल्कुल प्राउड है। जो हमारे देश का जो है हमारे देश को आगे बढ़ाएगा हम उसी को तो अपना जो है प्रधानमंत्री बनाएंगे। हम कैसे किसी को भी उठा के बना दें, किसी को भी सीट पकड़ा दें, और हम ये सिर्फ नहीं दे सकते। हमारे लिए तो सिर्फ मोदी जी हैं।
दस सालों में ऐसे कुछ कौन से फैक्ट हैं, कैसा है?
हमें किसी को पता ही नहीं है कि सांसद है कौन। हमारे लिए तो अभी भी राघव जी का ही पता है सबको।
वो 2014 में जो जीत कर आए थे बीजेपी के, तो अभी भी मतलब उनका हारने के बाद भी उनका वर्चस्व है पूरा, तेईस हजार वोट से हारे थे वो।
बिल्कुल। वो देखिए ठीक है, लेकिन वो बिल्कुल अभी भी आम जनता, हम भी कभी कोई काम होता है हम जाते हैं तो काम होता है हमारा, और महिलाएं सुरक्षित हैं, महिलाओं को रोजगार भी मिल रहा है। आज की जो महिला है वो सशक्त है, मोदी जी ने काम ही किया है महिलाओं के लिए इतना। अभी आप देखिए, उत्तर प्रदेश को पहले किस नज़र से देखा जाता था, एक क्रिमिनल स्टेट की तरह से देखा जाता था। अभी ये योगी जी और मोदी जी ने इसको उत्तर प्रदेश से उत्तम प्रदेश बना दिया है। सबसे अच्छी बात यह है, अभी महिलाएं, महिलाओं के लिए स्वयं सहायता समूह के द्वारा इतने सारे काम उनको दिए जा रहे हैं। अब महिलाएं बेरोजगार नहीं रही हैं, घर में रहने वाली महिलाएं भी घर से काम कर रही हैं, अपने परिवार का पोषण कर रही हैं, अपने परिवार में साथ दे रही हैं परिवार को। तो और क्या चाहिए? रोजगार मिल रहा है, सम्मान मिल रहा है, सुरक्षा मिल रही है।
लेकिन राहुल गांधी तो कह रहे हैं बेरोजगार घूम रहे हैं, रोज़गार नहीं है देश में, रोज़गार खत्म कर दिया इन्होंने सब।
वो दरअसल क्या है कि मोदी जी ने इनके सारे मुद्दे ही खत्म कर दिए। जो ये मुद्दे उठाते थे वो सारे मुद्दे वो एग्जिस्टेंस में ले आए। पहले राम मंदिर के लिए कहा था, राम मंदिर बन गया, महिलाओं की सुरक्षा हो गई, सबको रोजगार भी मिल गया। अब इनके पास वो खाली ढकोसले रह गए हैं बोलने के लिए, बाकी कुछ नहीं है।
एक्चुअल में जो है ना इन्होंने मोदी जी ने जो है ना विपक्ष को बेरोजगार कर दिया है।
हाँ।
विपक्ष कोई बेरोजगार
उनको ही बेरोजगार
जी बिल्कुल क्योंकि अब उनके पास कुछ काम रहा नहीं है। बस मोदी जी को योगी जी को कोसने के अलावा इनके पास और कोई रोजगार नहीं है यही रोजगार है।
सब खत्म हो गई।
यहाँ उनकी रैलीज में यही सुनते हैं हम, केवल मोदी जी मोदी जी मोदी जी चलता रहता है। कह दिया उन्होंने कोई परिवार नहीं है मोदी जी का।
जी नमस्कार, मेरा नाम आशा सब्बरवाल, समाज सेविका।
जी, तो क्या लग रहा है आपको, परिवार है मोदी जी का नहीं है?
बिल्कुल है, बहुत सारा परिवार है, हम सब मोदी जी का ही परिवार है।
आप भी मानते हैं अपने आप को मोदी का परिवार?
बिल्कुल, बिल्कुल मानते हैं।
तो ये जैसे ये मेरे को ऐसा लग रहा है 2014 का चुनाव हुआ तो तब एक कैंपेन चला कि चाय वाला कैसे प्रधानमंत्री हो सकता है, बन गए। 2019 में चला कि चौकीदार चोर है और ज्यादा सीटें आ गई। अब जो पूरा कैंपेन यहाँ मोदी का परिवार पे शिफ्ट हो गया है,
जी बिल्कुल, क्योंकि जब विपक्ष कहता है ना कि परिवार नहीं है ये तो बिंदास है, हर तरह के हर तरह का कार्य कर सकते हैं, जो भी कुछ करना, लेकिन नहीं, मोदी जी अकेले नहीं है, पूरा भारतवर्ष, पूरे सब मातृशक्ति उनके साथ है, हम सब उनका परिवार है।
सब परिवार है उनका।
जी।
तो ये फिर कल को योगी जी के लिए भी कहा जा सकता है, योगी जी ने भी शादी नहीं की है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री।
तो यो, योगी मोदी जी देखिए राम लखन की जैसी जोड़ी है, तो बिल्कुल नेचुरली है सर कि परिवार ही तो है, तो मोदी जी योगी जी भी तो हमारे परिवार का हिस्सा ही है।
हाँ, परिवार तो कुछ किया है योगी जी ने काम आपको लगा पिछले सात सालों में यहाँ?
उनके अलावा तो किसी और ने काम किया ही नहीं है। योगी जी तो हैं जो पूरे उत्तर प्रदेश को समाज सुधारक और मातृशक्ति के लिए उन्होंने इतने इतनी अच्छी व्यवस्था की है कि आज अगर मातृशक्ति लेट भी कहीं से आ रही है तो बिंदास होके किसी भी टाइम हो, सुखद वातावरण भी देखिए कितना अच्छा है, आप देख ही रहे हो। और मातृशक्ति के लिए तो बहुत ही अच्छा किया उन्होंने। और आज हम अपनी बेटियां, हमारी बेटियां बहुत सुरक्षित हैं।
जी, आपका क्या नाम हुआ?
मेरा नाम कंचन धवन है।
यहीं के रहने वाले आप?
हाँ जी। अब अभी आपने एक सवाल किया कि क्या योगी जी भी इसको अपना परिवार मानेंगे?
जी,
हमने तो योगी जी को अपने भविष्य का प्रधानमंत्री चुन लिया है।
भविष्य का प्रधानमंत्री चुन लिया।
हाँ, और आप कहते हैं कि वो हमें अपना परिवार नहीं मानते, जिन्हें हम अपने
नहीं नहीं, मैं पूछ रहा हूँ, ये तो विपक्ष ने सवाल उठाया,
परिवार उनको अपना मुखिया मानते हैं, आने वाले भविष्य में वो हमारे प्रधानमंत्री हैं। हम जब इस चीज को स्वीकार कर चुके हैं तो हम उनका परिवार कैसे नहीं है?
बहुत लंबी प्लानिंग करके मतलब चल रहे हैं सब।
लोग अपने फ्यूचर के लिए पैसा जोड़ते हैं, अपने बच्चों के लिए वो जोड़ते हैं। हमने अपने देश की सुरक्षा के लिए प्रधानमंत्री भविष्य का चुना है। आपने देखा होगा कि जब द्वापर युग था, त्रेता युग था, तब राक्षसों का संहार करने के लिए राम ने जन्म लिया था। द्वापर युग आया तो श्री कृष्ण ने जन्म लिया था। कलयुग का उद्धार करने के लिए, नारी शक्ति का उद्धार करने के लिए मोदी जी जैसे महापुरुष ने जन्म लिया है। और ये सदियों में कभी एक ही ऐसा होता है जो कि दोबारा इनके जैसा हमारे नज़रों में जब तक हम ज़िंदा हैं शायद हम देख पाएँ दोबारा। तो हम तो चाहेंगे कि जब तक भगवान उन्हें इतनी लंबी उम्र दे कि वो हर बार हमारे प्रधानमंत्री बने और हमारा देश सुरक्षित हाथों में रहे, नारी शक्ति का सम्मान हो, नारी सशक्तिकरण को बढ़ावा मिले। ये हम चाहेंगे कि जब तक हम ज़िंदा रहे हम मोदी जी को अपने प्रधानमंत्री के रूप में देखें।
अभी हाल ही में जो स्पेशल सेशन बुलाया गया था उसमें नारी शक्ति वंदन अधिनियम बिल पास कराया गया, फिर उसके बाद यानी कि वही तैंतीस परसेंट जो है आरक्षण दिया गया। फिर 26 जनवरी पे इस बार जितनी भी कंटीजेंट्स निकले थे सबको महिलाएँ लीड कर रही थी इस बार।
आप एक बात बताएँ, विपक्ष में पहले जब उनकी सरकार हुआ करती थी ना, तो नारी को एक टाइम पास वस्तु समझा करते थे, वो सिर्फ एक वोटर थे उनके लिए। लेकिन महिलाओं के लिए क्या इज्जत होती है, माँ, बहन, बेटी सबके रूप में अगर किसी ने हमें देखा है तो मोदी जी ने देखा है। उनको ये लगता है कि आधी आबादी हैं हम, और जब घर की मुखिया एक औरत होकर घर को परिवार नहीं भी होकर घर को परिवार को संभाल सकती है, तो अगर देश महिलाओं के हाथों में चला जाएगा तो कितना सुरक्षित और कितना अच्छा होगा। ये मोदी जी की सोच है, इसीलिए महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा है। नारी वंदन अधिनियम उन्होंने इसीलिए लागू किया है।
तो कितनी सीटें लग रहा है इस बार आपको बीजेपी लाएगी?
सारी
सबकी सब।
आपको लगता है कि भारतीय जनता पार्टी थोड़े टाइम पे ऐसा होगा कि विपक्ष रहेगा ही नहीं, विपक्ष रहेगा ही नहीं, ये हमारी सोच है।
तो इसका कारण क्या लगता है आपको?
आप एक बात बताइए, कहते हैं ना कि जब हाथी चलता है तो बहुत लोग पीछे जानवर, उनको हाथी की चाल पर कोई असर नहीं होता। ये हमारे मोदी जी हैं जिन पर कोई असर नहीं हो रहा। दुनिया उन्हें इतनी गालियां देती है, विपक्ष वाले उनके विरुद्ध कुछ भी बोलते हैं, लेकिन वो अपना शांति से कार्य कर रहे हैं, क्योंकि वो बोलने में विश्वास नहीं रखते, कर कर दिखाने में विश्वास रखते हैं।
बहुत बड़ी बात आपने कही। जी, आपका क्या नाम है?
बीना खटीक।
तो अभी तो यहाँ बीएसपी की जीत हुई थी 2019 में, इस चुनाव का क्या लग रहा है आपको सहारनपुर सीट?
वो हमारी जो बीएसपी की जीत हुई थी सबसे बड़ी भूल थी। ना तो हमने उन्हें सांसद को देखा कहाँ रहते हैं और कैसा चेहरा है उनका। और अ, नाम तो सुना है फजलुर रहमान, वो तो अपने कारखाना बचाने के लिए लड़े थे चुनाव। उनका कटान का वो है कारखाना, उसलिए उन्हें ज़बरदस्ती जी जी जी, इसलिए उन्हें कारखाना उसमें जेल जाने की वजह से सब मायावती जी ने उन्हें चुनाव लड़वाया था, इसलिए लड़े थे।
अच्छा, केवल कारखाना बचाने के लिए चुनाव लड़ लिए। अच्छा,
अब तो वो मैदान में भी नहीं है ना, चुनाव चुनाव भी नहीं लड़ेंगे वो।
हाँ, अभी इस बार तो मुश्किल है। हाँ, नहीं लड़ेंगे।
और ये तक कि मुस्लिम लोग भी उन्हें नहीं चाहते, एक परसेंट भी के आए फ़ील्ड में अब, क्योंकि वे फ़ील्ड में दिखे ही नहीं।
फ़ील्ड में आए नहीं पाँच साल।
नहीं, सिर्फ़ बीजेपी और कोई नहीं दिखा फ़ील्ड में।
बीजेपी तब भी
कोरोना काल से लेके बाढ़ तक सिर्फ़ बीजेपी ही नज़र आई हर जगह।
हर जगह।
जी।
तो UP की अस्सी सीटों पर क्या समीकरण लग रहा?
UP की अस्सी सीटों पे सेवेंटी एट हमारी है बीजेपी
सेवेंटी एट। दो छोड़ दिया आपने।
से। हाँ, दो का तो चांस और को भी मिलना चाहिए, क्योंकि 403 आएगी सीट, लिख लो, और दोबारा इंटरव्यू मैं दूँगी आके।
चार सौ तीन। चार सौ तीन फिक्स कर दिया आपने।
फिक्स फिक्स फिक्सिंग है।
जी, आपका क्या नाम है?
मोनिका सिंह।
जी मोनिका जी, आपको क्या लग रहा है, क्या माहौल चल रहा है? अभी चुनाव आ गया, कभी भी आचार संहिता लग जाएगी।
आप देखो ना, आप भैया इधर पे आए हो, आप UP में सब जगह जाते होंगे तो आपको भी पता है इस टाइम तो योगी और मोदी यही दोनों हैं। और रही बात लोकसभा की, तो लोकसभा तो हंड्रेड एंड वन परसेंट हम जीतेंगे ही। आप देखिए ना, जिस देश का मुखिया, जिस देश का राजा इस तरह से महिलाओं के लिए सोच रहा है, चार जाति के लिए सोच रहा है, किसान के लिए सोच रहा है, युवाओं के लिए सोच रहा है, तो क्यों नहीं आगे बढ़ेगा? देश किस चीज़ से चलता है आप बताइए? युवा से चलता है, महिलाओं से चलता है, इन सब चीज़ों को वो आगे बढ़ा रहे हैं तो क्या कमी है? आपने बात कही थी UP में कि उत्तर प्रदेश में जब से योगी आए, मैं आपको खुद बताऊं, जब मैं दो हज़ार सा-, दो हज़ार चौदह में जब मेरी शादी हुई थी तब मैं यहाँ पे आई थी, तो लाइट नहीं आती थी भाई साहब, लाइट ना पूरी रात रात भर लाइट नहीं आती थी। कोर्ट रोड पे लड़कियों को ऐसे छेड़ते थे, ऐसे दुपट्टे खींच के लेके जाते थे, कोई प्रशासन नहीं था। यदि कोई प्रशासन की बात करें तो बिल्कुल जीरो था। महिलाएं आज सुरक्षित हैं। आप देखोगे रात को दस दस ग्यारह ग्यारह बजे तक भी अगर नॉर्मली महिलाएं कहीं से आ रही हैं तो उन पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। ये धन्यवाद है मोदी जी का, योगी जी का। आज आप देखो ना कहाँ क्या, मैं आपसे करती हूँ, चलो हम तो एक आम जनता है सहारनपुर की, आप तो 80 विधानसभा में जा रहे होंगे। आपके चैनल के माध्यम से मैं ये कहना चाहती हूँ कि सिर्फ योगी और मोदी। और मैं आपको इस चीज़ पे भी ये बता देती हूँ कि भले ही हमारी पिछली बार की लोकसभा की सीट किसी वजह से रह गई, लेकिन हमारे लिए आज भी वही सांसद हैं, राघव लखनपाल भाई साहब ही हैं, और वो विश्वास दिलाती हूँ कि आगे भी वही बनेंगे, बिल्कुल बनेंगे।
आगे भी वही रहेगा। अच्छा, और क्या लग रहा है अभी आगे विपक्ष जिस हिसाब से चल रहा है, तो आगे क्या फ्यूचर विपक्ष का आपको नजर आ रहा है? क्योंकि अब तो कांग्रेस ये कहती है कि राहुल गांधी यात्रा निकाल रहे हैं तो अब मैच्योर हो गए हैं राहुल गांधी।
क्या मैं आपसे सबसे पहले यही कहूंगी कि जो विपक्ष क्वेश्चनिंग कर रहा है ना, वो आप बिल्कुल मत करिए, क्योंकि विपक्ष वो क्वेश्चन कर रहा है जिसका कोई उत्तर ही नहीं है, जिसका कोई मतलब एक ना, जिसे बोलते हैं वो किडिंग क्वेश्चंस, उस पर बिल्कुल आप बात मत करिएगा, क्योंकि वो तो राहुल गांधी है, वो तो आलू से सोना भी निकाल देते हैं, है ना। उनके लिए तो राम मंदिर भी सांप्रदायिक है। मैं कहती हूँ, वो कहते हैं कि राम मंदिर जो है वो सांप्रदायिक है, हम कैसे कहते हैं सांप्रदायिक है?
उन्होंने तो अभी हालिया स्टेटमेंट तो ये दिया कि जय श्री राम बोल के बेरोजगार करवा रही है बीजेपी।
बिल्कुल नहीं कर रही। मैं कहती हूँ कि अगर विपक्ष ये कहता है कि तुम जय श्री राम, मैं बोलती हूँ अल्लाह अकबर, क्या दिक्कत है, तुम बोलो जय श्री राम, बोलो ना जय श्री राम, कोई नहीं बोलेगा जय श्री राम। अगर ये देश दुनिया है ना भाई साहब, यहाँ हिंदुस्तान है, यहाँ जय श्री राम बोलना ही पड़ेगा। ये राम राज्य है, ये सनातन धर्म है, ये हिंदुत्व की धरती है।
यहाँ पे जो कोई रहेगा वो
लालू यादव ने तो ये भी कह दिया मोदी तो हिंदू भी नहीं है।
उन पक्ष के क्वेश्चन पे जाइए ही मत, वो बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन कर रहे हैं, वो बिल्कुल किडिंग वाले क्वेश्चन कर रहे हैं।
नहीं जाऊँ।
उनके आप बिल्कुल उस पे जाएँगे तो हम लोग एक हास्य का पात्र ही बनेंगे। जिनको अभी मेरे से पहले एक वक्ता ने बोला कि वो वही क्वेश्चन करते हो तो उत्तर से भी प्रश्न कर देंगे, है ना?
हाँ।
तो उस चीज पे नहीं जाइएगा। मैं आपको बिल्कुल विश्वास दिलाती हूँ, सहारनपुर की धरती पे लोकसभा की जो सीट है वो बहुत बढ़िया उम्दा तरीके से निकलेगी। लोकसभा में 80, उत्तर प्रदेश की 80 सीटें हैं ना, ये बहुत अच्छे से निकलेंगी। क्या कमी है बताइए ना, आप तो देश दुनिया में घूम रहे हो, उत्तर प्रदेश में 80 क्या है, कुछ भी नहीं है।
कुछ भी नहीं।
आप बताओ ना। आज अगर बाहरी दुनिया में, आप बाहर देश में जाओगे तो यही कहेंगे कि इससे पहले 70 साल में वो राजनी वो नहीं कर पाए जो काम मोदी जी ने कर दिया। कितने वो होते हैं कि राम मंदिर, हम वो पीढ़ी हैं, हम धन्यवाद देंगे मोदी जी का कि हम वो, वो पीढ़ी है जो राम मंदिर हम अपने बच्चों को लेके जाएँगे।
चार सौ पचानवे वर्ष तक संघर्ष चलता रहा।
सोचो हमारे माता पिता ने नहीं देखा होगा, सोचो हमारे दादा दीदी, हम अपने बच्चों को कम से कम लेके तो जाएँगे, हम हिंदुत्व सनातन की धरती पे दिखाएँगे उनको। जय श्री राम।
तो ये आपने सुना, आज हमारी टीम आ पहुँची सहारनपुर में और सहारनपुर में यहाँ पर सबसे पहले शुरुआत हमने की महिलाओं से और महिलाओं की बात आपने यहाँ पर सुनी। चुनाव को लेकर के, इस सीट को लेकर के भी अपनी बात रखी, उत्तर प्रदेश को लेकर के भी अपनी बात रखी और साथ ही साथ देश भर में अभी जो वर्तमान परिदृश्य चल रहा है चुनाव को लेकर के, उसको लेकर भी अपनी बात रखी। अब आपका क्या कहना है इस पूरी चर्चा से, आपको क्या लग रहा है इन महिलाओं की बात सुनकर के सहारनपुर सीट का, उत्तर प्रदेश का और देश का मिजाज क्या रहने वाला है? आप जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें और लगातार कवरेज हमारी 2024 लोकसभा चुनाव की चल रही है। बस। ठीक।